नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है बिवेक भारत द्वाज आप देख रहे हैं हमारे चैनल टेक्नलोजी विद बिवेक जहां मैं मोबाल और कंप्यूटर टेक्नलोजी से जुड़े हुए काफी सारी वीडियोस लेकर आता रहता हूँ अगर आप हमारे चैनल पर नए है और आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं सब्सक्राइब करते वक्त पहला इकन को ज़रू पैस कीजिएगा ताकि आपका हमारे लेटेस वीडियो नोटिफिकेशन चल से जड़ मि को बताते हैं दोस्तों आप लोग जो भी mail का इस्तावाल करते हैं और काफी सारे लोग सको mail करते हैं दोस्तों और Gmail करते टाइम जो है आपने देखा होगा कि किस तरीके से आप जो है किसी को reply देना चाहते हैं लेकिन आप जयस्त हैं अपने कामों में और उनको acknowledgement होना चाहिए कि आपको mail मिल गया है और आप auto generated mail set कर लेते हैं इस तरीके से कि जैसे कोई आपको mail करे तो एक auto generated mail उनके पास जाए जिसमें आप एक custom message करके लिख सकते हैं दोस्तों और ये मैं आपको करके दिखाने वाला हूँ किस तरीके से दिखे ये काम करता है दोस्तों और माल दीजिए जैसे कि हम अभी यहां आइडी बदलते हैं आइडी बदलके मैं इस जो है दूसरी आइडी से अपनी उस आइडी पर मेल कंपोज करूँगा जहां पर मैंने जो है दोस्तों कस्टम मेसेज को लगा रखा है यह मैंने लगा दिया है और मैंने यहां सब्जेक्ट में हेलो लिखिया है और यहां इस तरीके से अब यह मैल मान दीजिए कंड़क्ट हो गया है और यह बनने के बाद अब मैं यहां से सेंट करने वाला हूँ और दोस्तों जैसे मैं इसकी सेंट करूँगा अब मेरे इंबॉक्स में देखियेगा सेंट होने के बाद मैं इसको र Efendimiz करूँगा या हम कह सकते हैं थोड़ी ही देर बाद यह यहां पर एक inbox में message आएगा और अभी यह sent हो गया है हम इसको एक बार जो है refresh करके देखते हैं refresh करने के बाद जैसे ही यह दोस्तो mail वहां पर receive होगा अभी आप notification में भी देखेंगे देखिए दोस्तो यह यहां पर inbox में आ गया है और लिखा आ गया है thank you और यह reply है hello subject जो था उसका और आप जैसे अंदर click करेंगे यहां देखेंगे लिखा है thanks for the mail I will reply to you as soon as possible यह दोस्तों हमने कस्टमाइज एक कह सकते हैं mail यहां पर message set कर रखा है और नीचे यह designation आ रहा है तो दोस्तों को set कैसे किया जाता है देखिए मैंने जो है आपको में वापिस अपनी उस ID पर लेश चलता हूं और settings में जाने के बाद आप जैसे यहां नीचे आएंगे आपको settings को option मिलेगा यहां सेटिंस में चलते हैं सेटिंस में चलने के बाद आप उस account को select कर इे जिसके साथ आप porto generated mail बनाना है हमने उपर वाला यह set कर लिया है और आप यहां आने के के बाद आप जो है दोस्तों जैसी नीचे आएंगे आपको दिख रहा है वेक्षण रिस्पॉंडर करके ऑफशन जो आ रहा है और यह हमने कब से लागू किया है यह देखिए 15 सिस्टंबर से यह यहां चल रहा है वेकेंशन रिस्पॉंडर पर आप क्लिक कीजिए क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों मैंने सब्जेक्ट लिख दिया है थैंक्यू जैसे ही मेल जाएगा ऑटो जनेरेटेट थैंक्यू सब्जेक्ट जाएगा मैसेज आप कुछ भी पूट कर सकते हैं आप यहां कस्टम आप कर सकते हैं डेट आप ले सकते हैं नन कर सकते हैं तो यह नौट सेट पर है दोस्तों आप शुरू कब से करना चाहते हैं और आप जो है वेकेशन रिस्पॉंटर को नेवल करने कवाद यहां से डन कर सकते हैं जैसे ही दोस्तों आपने डन किया नीचे मैं आपको को करने के लिए आप नीचे इस पर क्लिक कर देंगे देखिए यहाँ से O यहाँ कर दिया है अब दोस्तों यह यहाँ पर सेट कर सकते हैं तो तो मैं आशा करता हूँ आपकी वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो में मैंने जो आपको बताया यह आपके बहुत जादा काम आने वाला है और आप ऐसा सैट करके जो है इमेल इसके जवाने में यह बहुत ज़्यादा जरूरी हो गया है कि इस तरीके की टूल्स और टेक्नीक्स अगर जीमेल हमें प्रोवाइड कर रहा है तो हमें उसका उपयोब करना चाहिए दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए कमेंट कीजिए लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मेरा नाम है बिविक भारत द्वाज थैंक यू